नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए Sunday Comment Box में, जहां हम आपके पूछे गए जरूरी सवालों के जवाब देने की, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो चलिए गाइस, ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, सुमित्रा राउत, नमस्ते सर, मेरी खरगोश का बाल बहुत झड़ते हैं। तो देखिए, खरगोश के बाल झड़ने के काफ़ी सारे रीजन होते हैं और इस टाइम पर बरसात का मौसम अभी चल रहा है तो अक्सर रैबिट के बाल इस टाइम पर कुदरती तौर पर भी झड़ते हैं। उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। आप अपने रैबिट को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाने पर फोकस करें और उससे रॉन्ग डाइट कोई भी ना दें, जिससे उनके बाल झड़ने की समस्या काफी हद तक कम रहेगी। बाकी आप खुद ही समझदार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अज्जू भाई का सिस्टम। भाई मेरे मेल फीमेल खरगोश हमेशा एक साथ रहते हैं, वो दोनों फाइव मंथ के होंगे और मुझे लगता है कि फीमेल खरगोश प्रेग्नेंट है। फीमेल रैबिट को पकड़ने पर काटती है, मैं क्या करूं? और वो पानी भी नहीं पीती, रिप्लाई प्लीज। तो देखिए, अगर आप हमेशा नर मादा खरगोश को एक साथ रख रहे हैं तब हो सकता है कि आपकी फीमेल रैबिट प्रेग्नेंट हो गई हो, इसलिए अब आप दोनों को अलग अलग यानी सेपरेट करके रखें। कहने का मतलब है कि इस तरीके से रखें कि दोनों अलग अलग भी रहें और एक साथ भी, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। इसी तरीके से एक को अंदर एक को बाहर करके रख सकते हैं या फिर पार्टीशन वाला केज लेकर आप दोनों को एक साथ ही रख सकते हैं। बस कहने का मतलब है कि दोनों साथ भी रहें और मीटिंग ना करने पाएं। और रही बात पानी ना पीने की, तो खरगोश पानी क्यों नहीं पीते हैं और खरगोश को पानी कैसे पिलाया जाता है, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर देख लीजिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिकार अल हकीम, फीमेल रेबीज जिसने मिल्क पिलाना है बच्चों को, उसका मिल्क ज़्यादा कैसे बनाएं, डाइट बता दें जिससे उसकी हेल्थ अच्छी हो और मिल्क भी ज़्यादा जनरेट हो। तो देखिए, खरगोश को मिल्क जनरेट होने के लिए क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना ज़रूरी है, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, आप जाकर देख लीजिए, आपकी सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। जहां मैंने बताने के साथ साथ चीज़ों को खिलाते हुए दिखाया भी है, क्योंकि यहाँ मैं आपको डिटेल्स में कुछ भी नहीं बता सकता, वरना काफ़ी सारे लोगों का कमेंट छूट जाएगा। Next question, amazing girl Ashi, sir मेरा भी चिक्की नेस्ट Bana Rahi Hai Bacche Kab Degi, वेट कर रही हूँ। तो देखिए, एक मादा खरगोश का प्रेगनेंसी पीरियड तीस से बत्तीस दिन का होता है। आप बत्तीस दिन का वेट करें, अगर वो प्रेग्नेंट होगी तो इतने दिन के अंदर हंड्रेड परसेंट बच्चों को डिलीवर कर देगी। और आपको बहुत ज़्यादा उतावला होने की या जल्दबाजी करने की कोशिश नहीं करनी है, सिर्फ वेट ही करना है बस। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैप्टन बाय अकुया, प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए। मैं दो जुलाई को एक फीमेल और मेल रैबिट लेकर आया था। फिर उस रात मुझे सपना आया कि एक रैबिट मर गया। फिर अगले दिन सुबह दस बजे फीमेल रैबिट मर गई। बहुत ज़्यादा दुख हुआ, पर मेल रैबिट अकेला पड़ जाए इसलिए तीन तारीख को फीमेल रैबिट लेके आया मैं। चार तारीख को कुछ नहीं हुआ, दोनों साथ थे, मुझे राहत की सांस आई। फिर पाँच तारीख की सुबह तीन चालीस पर मेरी नींद खुली, मेरा मेल रैबिट हिल नहीं रहा था। फिर मैंने उसे अपने हाथ में उठाया तो सांस चल रही थी। मैंने उसे पानी पिलाया, वो हिला थोड़ा, पर फिर चार मिनट पर वो मेरे हाथ में मर गया। मेरे आंसू रुक नहीं रहे थे। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, अब फीमेल रैबिट बची है, प्लीज़ कुछ बताएं ताकि मेरी फीमेल रैबिट को कुछ ना हो, प्लीज़ प्लीज़। तो देखिए, जहां आप अपने मेल और फीमेल रैबिट को रख रहे हैं उस जगह को सिर्फ चेंज कर दीजिए, बस आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि हो सकता है उस जगह पर उन्हें अच्छे तरीके से ऑक्सीजन ना मिल रहा हो या उनके अनुकूल वातावरण वहाँ का ना हो, इसलिए आप जहाँ भी रखें उस जगह को चेंज करके अच्छी जगह पर रखने की कोशिश करें जहाँ खुली हवा आती जाती रहे, बस इससे आपको काफ़ी ज़्यादा राहत और रिलीफ दोनों मिलेगा। Next question, user X E four E T nine W, मेरे खरगोश का जो पैर है वह एक उठा रहता है आगे वाला, क्या वह टूट चुका है? Please reply. तो देखिए, ऐसे मैं बिना देखे नहीं बता सकता। आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर उसकी वीडियो या पिक भेजें जिसे देखकर ही मैं कुछ बता पाऊंगा, या फिर आप अपने आसपास के एरिया में जो भी अच्छा वेट डॉक्टर हो उसके पास ले जाकर आप उसका चेकअप करवा लीजिए और उसी तरीके से उसे मैनेज कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीना शर्मा, भाई मेरा रैबिट उछल कूद करता है और उसके पेट में बच्चा है तो मैं क्या करूं? भाई प्लीज़ रिप्लाई वीडियो। तो देखिए, आप उसे समतल जगह पर ही रखें, उस अगर वो उछल कूद करता है तो करने दीजिए, बस आप उसे ऊंचाई वगैरह पर ना रखें और को कहीं बेड या मेज वगैरह पर, कुर्सी सोफे पर ना उछल कूद करने पाए। आप उसको समतल जगह पर, एकांत जगह पर रखें, बस उसे किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होगी, वो कितना भी उछल कूद नीचे क्यों ना करेगा। Next question, Babli Paul, sir please help, खरगोश को लीच ने काटा, आई पर क्या करूं? तो देखिए, अगर ज़्यादा काटा हो तो आप डॉक्टर के पास ले जा सकते हैं और हल्का फुल्का है तब आप उस जगह की अच्छे से साफ सफाई करके डेटॉल या सेवलॉन से वहाँ हल्दी और सरसों के तेल का पेस्ट बनाकर लगा दीजिए और नॉर्मल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, रीना कुमारी, भैया मैं आपकी वीडियो बहुत पहले से देखती हूँ, क्या आप हमें दो खरगोश दे सकते हैं? मेरे खरगोश अभी दो महीने के हैं, छोटे छोटे हैं, क्या उनको दाल चावल कच्चे खिला सकते हैं? Please reply. तो देखिए, आप मुझसे दो नहीं चार रेबिट ले लीजिए, पर उसके लिए आपको मेरे पास आना होगा। और रही बात दाल या कच्चे चावल वगैरह खिलाने की, तो आप ये सब चीज़ें अपने रेबिट को ना खिलाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Next question, Vibhu Kalyan Sahu, sir मेरी मादा खरगोश और बाकी खरगोश खाना नहीं खा रहे हैं, मैं उनकी डाइट चेंज कर दिया, अभी चोकर में चावल मिलाकर देता हूं, पर ओनली एक ही रैबिट खा रहा है, बाकी रोटी खा रहे हैं और ग्रास और पैलेट्स भी खाता है, पर मेरी एक रैबिट पर वो चोकर नहीं खा रही है, क्या करूं, वो पतली हो गई है, उसका अभी नेक्स्ट सेवन डेज बाद डिलीवरी भी है, बच्चों को कुछ दिक्कत हो सकती है क्या? क्या करूं कि बच्चे और मादा हेल्दी रहें? तो देखिए, अगर आपके रैबिट खाना पीना नहीं खा रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप जो डाइट उन्हें दे रहे हो बिल्कुल भी उन्हें पसंद नहीं आ रहा है। इसलिए आप जहां तक हो सके अपने रैबिट को सिर्फ और सिर्फ हरी घास और है एट्टी से एट्टी फाइव परसेंट ज़्यादा से ज़्यादा देने की कोशिश करें और टेन परसेंट में आप बाकी चीज़ों को दे दीजिए। इससे सभी रैबिट अच्छे तरीके से खाएंगे पिएंगे भी और हेल्दी भी रहेंगे। और आपकी जो प्रेग्नेंट मादा खरगोश है जिसके पेट में बच्चे हैं, आप उसको अच्छे तरीके से हरी घास और हे खिलाइए और साथ में पैलेट्स और कैल्शियम वगैरह भी देने की पूरी कोशिश कीजिए, जिससे वो अच्छे तरीके से खा पी सके और उसके पेट में बन रहे बच्चों की ग्रोथ और हेल्थ दोनों अच्छी रहे और समय आने पर वो हेल्दी बच्चों को डिलीवर भी करे। और खरगोश का मेन डाइट क्या है, खरगोश को क्या क्या चीज़ें खिलाना पिलाना चाहिए, इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं, आप जाकर देख लीजिए, जिसमें मैंने डिटेल्स में बताया है और दिखाया है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Next question, Shabnam Khan, sir मेरी खरगोशनी के बच्चे भी दूध नहीं पी रहे हैं और ना ही धनिया खा रहे हैं, भैया क्या करूं, उनके पेट में ऐंठन भी हो रही है। तो देखिए, आप जहां तक हो सके अपनी मादा खरगोश को अच्छे तरीके से खिलाइए पिलाइए और बच्चों को दोनों टाइम प्रॉपर तरीके से मिल्क फीडिंग करवाइए। अगर बच्चे अच्छे तरीके से मिल्क फीडिंग करेंगे तब वो कुछ खाएं पिएं या ना खाएं पिएं कोई भी दिक्कत नहीं है, वो दूध पीकर भी हेल्दी रह लेंगे। बट अगर आप उन्हें ज़्यादा खिलाने पर फोकस करेंगी और धनिया वगैरह ज़्यादा खिलाएंगी तब उनको काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। इसलिए बच्चों को धनिया खिलाना बिल्कुल बंद कर दीजिए, क्योंकि धनिया काफ़ी गर्म होता है और धनिया से बच्चों को ईजिली गैस बन जाता है। Next question, S B Pahadi, Rajesh Kumar sir, मेरी माँ खरगोश बच्चों को जन्म देने के एक दिन बाद मर गई और उसके बच्चों को कौन सा दूध पिलाएं, प्लीज रिप्लाई this question. तो देखिए, आप किटन मिल्क मार्केट से परचेस कर लीजिए, उसको पिलाइए, और अगर नहीं मिल पा रहा है तब आप गोट मिल्क यानी बकरी का दूध पिलाइए। ये दोनों आप पिलाते हैं तो आपके बच्चे सेफ रहेंगे। और ये सब भी ना मिल पाने की कंडीशन में आप काऊ मिल्क पिला सकते हैं बच्चों को, और वो भी ना मिल पाने की कंडीशन में आप भैंस का दूध भी पिला सकते हैं। पर दूध पिलाने का सिस्टम अलग अलग है, आप सभी दूध चेक करके बनाकर पिलाएंगे, क्योंकि दूध को कैसे बनाया जाता है, कितना पतला या कितना मोटा करके पिलाया जाता है, इसकी जानकारी होनी भी आपको बहुत ही जरूरी है। और खरगोश को कितना दूध किस मात्रा में कैसे पिलाया जाता है आप लोग कहेंगे तो इस टॉपिक पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। Next question, Aman Malik sir, हमारे खरगोशनी ने पांच बच्चे दिए थे, एक को चाट रही थी, उसमें से खून निकलने लग गया तो हमने अलग कर दिया, फिर उसे हम अपने हाथों से दूध पिलाने लगे। तीन दिन तो एक एक करके सारे बच्चे मर गए, बस एक बच्चा है। प्लीज इस टॉपिक पर वीडियो बनाएं, प्लीज प्लीज। तो देखिए, खरगोश के बच्चों के मरने के काफ़ी सारे रीजन होते हैं और इस टॉपिक पर मेरे चैनल पर कई वीडियोज हैं भी, आप जाकर देख लीजिए, आपकी ये भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ललित जैन, भाई मेरा रैबिट सिर्फ रोटी खाना पसंद करता है, ओ कोई हरी सब्जी या घास नहीं खा रहा है, पानी भी नहीं पीता है। तो देखिए, अगर आप उसे गलत खाना देंगे और उसे गलत खाने की आदत लग जाएगी तब सही खाना भूल कर वही बार बार मांग करेगा। इसलिए आप जहां तक हो सके उसे रॉन्ग डाइट ना देकर सही डाइट देने की कोशिश करें और रोटी वगैरह कम ही दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Next question, user M G eight S F six, मेरे रैबिट पहले छः या सात बच्चे देते थे पर अब तीन या चार बच्चे देते हैं, क्यों? तो देखिए, अगर बार बार लगातार आप उनका मीटिंग करवाएंगे तब ये सब समस्याएं फेस करनी पड़ेगी। इसलिए आप दो से तीन महीने का गैप कर करके बच्चे डिलीवर करवाने की कोशिश करेंगे तब बच्चों की संख्या अपने आप ही सात से आठ हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, करण कुमार, भाई मेरा खरगोश कल छत से गिर गया था और खाना नहीं खा रहा है, क्या करूं? नमस्कार सर। नमस्कार ब्रो। देखिए, अगर आपका खरगोश छत से गिर गया है तब उसे कितनी चोट आई है ये तो उससे देखने के बाद ही पता चलेगा, इसलिए आप तुरंत उसे अपने आसपास के किसी अच्छे वेट डॉक्टर के पास ले जाइए। और अगर आपके आसपास कोई भी वेट डॉक्टर नहीं है तब आप इंसानों वाले डॉक्टर के पास ले जाकर अपने रैबिट का अच्छे तरीके से चेकअप करवाइए, क्योंकि अगर उससे ज़्यादा चोट वगैरह लग गई होगी तब उसका जान बचाना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आप लापरवाही और देर बिल्कुल भी ना करें, तुरंत अपने डॉक्टर के पास ले जाएं। और अगर चोट हल्का फुल्का है, आपका रैबिट एक्टिव है, दौड़ रहा है, उछल कूद रहा है, फिर भी इस कंडीशन में भी आप एक बार उसे किसी अच्छे वेट डॉक्टर के पास ले जाकर उसका चेकअप जरूर करवा लीजिए। और गाइज, वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज, मिलते हैं कल Sunday comment box part two यानी Monday reply box में। तब तक के लिए जय हिंद।